Hello everyone, welcome to Shweta Patwa's recipe. आज हम बनाएंगे टेस्टी nimbu Ka Achar और इस अचार को हम कुछ डिफरेंट तरीके से बनाने वाले हैं, जिससे कि अचार बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। और इस अचार को आप एक साल तक स्टोर करके रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो चलिए अचार बनाना शुरू करते हैं। हमने यहाँ पर दस नींबू लिए हैं, बड़े साइज़ के नींबू हैं और वज़न में ये आधा किलो है। अब हमने गैस पर एक स्टील का बर्तन रख दिया है और उसमें ले लिया है थोड़ा पानी। तो पानी को बॉईल होने देंगे। आप इसमें स्टील के बर्तन का ही यूज़ करें, आयरन, कॉपर या फिर एल्युमिनियम के बर्तन का यूज़ ना करें, नहीं तो अचार ख़राब हो जाएगा। अब पानी बॉईल हो चुका है तो हम गैस बंद कर देंगे और एक एक करके इस पानी में सारे नींबू डाल देंगे। यहाँ हमने सारे नींबू डाल दिए हैं और अब हम इसे ढककर 10 मिनट तक के लिए छोड़ देंगे। ऐसा करने से नींबू जो है सॉफ्ट हो जाते हैं और अचार बहुत ही अच्छा बनता है। इसे छोड़े हुए हमें 10 मिनट हो चुके हैं, ढक्कन हटा लेते हैं और अब हम इन नींबुओं को पानी से अलग कर लेंगे। और अब हमने सारे नींबू निकाल लिए हैं तो इसे कॉटन के कपड़े से अच्छी तरह से पोंछ लेते हैं। बहुत अच्छी तरह से पोंछना है, बिल्कुल भी पानी नींबू में नहीं होने चाहिए। यहाँ सारे नींबू को पोंछ लिया है और अब हम इसे कट करेंगे। तो यहाँ पर हम एक नींबू के आठ पीस कर रहे हैं। आप अपने अनुसार जैसे रखना है वैसे करें, बड़े पीस या छोटे पीस जो आपको पसंद हो वो करिए। और नींबू के बीज है जो हम इसे साइड में रखते जाएंगे और इसी तरह से सारे नींबू को कट कर लेंगे। नींबू हमने कट कर लिए हैं। अब हमने गैस पर एक कढ़ाई रख दी है तो इसमें एक बड़ा चम्मच राई डालेंगे, एक चम्मच इसमें हम डालेंगे जीरा, एक चौथाई चम्मच मेथी दाना। तो मेथी दाना थोड़ा ही डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं डालना, नहीं तो अचार कड़वा हो जाएगा। और अब हम इसे थोड़ा रोस्ट कर लेंगे। रोस्ट करने के बाद ठंडा करके इसे इस तरह से दरदरा पीस लेंगे और अब इसे डाल देंगे नींबू के ऊपर। अब हम इसमें डालेंगे काला नमक एक छोटा चम्मच, दो बड़े चम्मच रेगुलर नमक। तो नमक इसमें ज़्यादा ही लगता है क्योंकि अचार को ज़्यादा दिन तक स्टोर करके रखना पड़ता है। और तीन बड़े चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार डालें।
एक छोटा चम्मच इसमें हल्दी डालेंगे, तो हल्दी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, नहीं तो टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा। और अच्छी तरह से इसे मिक्स कर देंगे। नींबुओं में हमने मसाला को अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें लगाएंगे तड़का। तो तड़का लगाने के लिए एक कढ़ाई में हमने लिया है राई का तेल एक चौथाई कप। तेल को अच्छी तरह से गर्म होने देंगे। जब गर्म हो जाए तेल तो गैस बंद करके इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच राई और एक चौथाई चम्मच हींग। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। अब ये तेल पूरी तरह से ठंडा हो चुका है तो इसे डाल देंगे अचार के ऊपर और अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसे एक कांच के जार में डालकर पाँच दिन के लिए धूप में रख देंगे। तो पाँच दिन में ही यह अचार अच्छी तरह से तैयार हो जाएगा। और अचार को हमने पाँच दिन तक धूप में रख दिया था और ये लीजिए तैयार है टेस्टी nimbu Ka Achar, जो कि बिल्कुल भी ख़राब नहीं होने वाला है। I hope कि आपको आज की हमारी यह रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर करें, न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।